यहाँ पे बात करें तो इस साल iPhone 14 सीरीज में दो काफी एक्साइटिंग फोन्स आने वाले हैं। एक होने वाला है iPhone 14 Pro Max और एक नया iPhone 14 Max होने वाला है। दोनों के अंदर मैक्स मैक्स लगा हुआ है, लेकिन डिफरेंसेस काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे, यानी कि एक काफी नई चीज होने वाली है और कुछ केसेस में कुछ नई चीजें भी देखने को मिलेंगी। और हाँ, यहाँ पे पुराने आईफोन्स की जो झलक है वो भी कंटिन्यू होने वाली है। क्या क्या होने वाला है सब कुछ के बारे में बात करने वाले। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे मैं आपसे बात करने वाला हूं आखिर iPhone 14 max क्या। देखो, सबसे पहले तो इस साल कोई भी mini iPhone देखने को नहीं मिलेगा और जो iPhone 13 मिनी था उसको रिप्लेस करेगा iPhone 14, और जहां iPhone 13 मिलता था उसे रिप्लेस करेगा iPhone 14 max। इसलिए जो रेगुलर iPhone 14 होता है वो 13 मिनी की कीमत में देखने को मिलेगा। ये एक सबसे बड़ा चेंज यहाँ पे किया जा रहा है और इसीलिए एक मैक्स मॉडल को यहाँ पे उतारा जाने वाला है। अब देखा जाए तो जो दोनों ही मैक्स मॉडल होंगे, प्रो मैक्स और मैक्स, दोनों के अंदर सेम 6.7 इंच का डिस्प्ले होगा, लेकिन डिस्प्ले के अंदर डिफरेंस होगा प्रोमोशन डिस्प्ले का। यानी कि क्या आप लोगों को मालूम है, जो भी apple के प्रो वाले प्रोडक्ट्स होते हैं उनके अंदर 120 हर्ट्ज का प्रोमोशन डिस्प्ले वो लोग डाल रहे हैं। जैसे कि आईपैड प्रोसेस की शुरुआत करी थी, उसके बाद आपको iPhone के प्रो वर्जन यानी कि 13 Pro में चीज देखने को मिली। ऑलरेडी जो मैकबुक प्रो आता है 14 इंच और 16 इंच वाले, उनमें भी प्रोमोशन डिस्प्ले आता है। और यहाँ पे apple जो है ना वो प्रो वर्ड दिखा के अपने प्रोमोशन डिस्प्ले को दूसरों से अलग दिखाना चाहती है। ये है apple के पीछे की कहानी। लेकिन अब देखना है कि आने वाले समय में जो रेगुलर iPhone होते हैं क्या उनके अंदर डालते कि नहीं डालती, क्योंकि अभी लग रहा है कि सिर्फ 60 हर्ट्ज आने वाला है। लेकिन इसके साथ सिर्फ इतनी बात नहीं, यहाँ पे डिजाइन वगैरह भी काफी हद तक सिमिलर होगा, लेकिन यहाँ पे जो नॉच जो आपने iPhone 13 में देखा था ना, सिर्फ वही नॉच iPhone 14 max में होगा। लेकिन प्रो मैक्स वाले के अंदर जो नया आई शेप जो कटआउट दिख रहा है, डुअल होल दिख रहा है, वैसी चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। ये चीज यहाँ पे से थोड़ा अलग बनाती है। इसके साथ ही कुछ ज्यादा कलर ऑप्शन iPhone 14 max में आएंगे, लेकिन जो बिल्ड क्वालिटी जो ज्यादा प्रीमियमनेस रहेगी वो प्रो मॉडल के अंदर आएगी, क्योंकि कहा जा रहा है कि उसके अंदर टाइटेनियम वगैरह का भी यूज किया जा सकता है। अब वो देखते हैं, यानी कि हल्का सा एक प्रीमियम जो फोन रहता है वो यहाँ पे रहेगा। लेकिन वहीं बात करें बैटरी की तो एक सरप्राइजिंग बात पता चली, जो पुराने iPhone 13 Pro Max आता था ना, उनसे बड़ी बैटरी यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेकिन बात यह भी है कि iPhone 14 Max और Pro Max में बैटरी का साइज सेम हो सकता है। ये चीज काफी कमाल हो सकती है, यानी कि अगर 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले आ रहा है और बड़ी बैटरी आ रही है तो iPhone 14 Max की बैटरी यहाँ पे बड़ी चल सकती है, क्योंकि apple हमेशा अपनी बैटरी को लेकर बदनाम रहता है कि बैटरी नहीं रहती। लेकिन apple वालों को यहाँ पे बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं देना, लेकिन फिर भी देखा जाए तो iPhone के अंदर इन लोग बैटरी के ऊपर एक चार्जिंग के ऊपर एक कैप लगाने वाले हैं। वो ये रहेगा कि नॉन प्रो मॉडल यानी कि 14 और 14 max में सिर्फ 20 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट रहेगा, लेकिन 27 वॉट चार्जिंग सपोर्ट करेगी iPhone 14 Pro Max। Yes, इस टाइप की एक चीज देखने को मिलेगी। इसके साथ ही परफॉर्मेंस में भी एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होगा, जहां पे जो रेगुलर iPhone 14, 14 max होंगे ये पिछले साल के A15 bionic chip के साथ आएंगे, लेकिन जो नई A16 bionic chip होगी ये सिर्फ प्रो मॉडल्स में ही आपको देखने को मिलेगी।
ये चीज आपको ध्यान में रखनी, ऐसा apple शायद चिप शॉर्टेज वगैरह के कारण कर रही है और इसीलिए अगर पुरानी चिप ये लोग डाल कर दे रहे हैं तो उससे डेफिनेटली परफॉर्मेंस वगैरह पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। लेकिन apple वाले क्या करेंगे कि इसकी कीमत अगर कम रखेंगे ना, मतलब iPhone 13 मिनी के रेट में अगर iPhone 14 आएगा और iPhone 13 के रेट में अगर iPhone 14 max आएगा तो शायद इसको लेकर ज्यादा लोग यहाँ पे कुछ बोले नहीं और कुछ सॉफ्टवेयर बेस्ड वाले कुछ फीचर्स डाल सकते हैं, एल्स काफी हद तक चीजें सेम होने वाली है। इवन मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि इस बार का कैमरा सेटअप भी बिल्कुल वैसा ही होने वाला है iPhone 14 Max में जैसा iPhone 13 का था, सेम वैसे ही कैमरा सेटअप आएगा। लेकिन जो प्रो मैक्स होगा या फिर प्रो मॉडल्स होंगे उनके अंदर कैमरा में और इंप्रूवमेंट होगा, यानी कि iPhone 14 Pro में तो 48 MP कैमरा आएगा, लेकिन प्रो मैक्स में और आपको एक इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा कैमरा में। ट्रिपल कैमरास होंगे, 48 MP का मेन कैमरा होगा अभी कहा जा रहा है, और बाकी के दो कैमरास को 12 MP का रखने की बात चल रही है। और यहाँ पे लाइडर सेंसर भी रहेगा और यहाँ पे 8K वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन रहेगा, 8K 30 FPS minimum. देखना है कि किस तरीके से हैंडल करता है, क्योंकि 8K रिकॉर्डिंग करने के लिए उन्हें फास्ट स्टोरेज भी चाहिए और डेफिनेटली इस iPhone के अंदर आपको फास्ट स्टोरेज भी देखने को मिलेगा जो प्रो मैक्स मॉडल होगा, जिससे इसकी परफॉर्मेंस पे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, यानी कि A16 बायोनिक चिप और जो फास्टर स्टोरेज होता है, ये दो ऐसी चीजें रहती जिसका होना बहुत जरूरी है 8K रिकॉर्डिंग करने के लिए, और इसका इंपैक्ट ओवरऑल फोन की परफॉर्मेंस पर भी देखने को मिलेगा। यहां तक कि प्रो मैक्स वाले मॉडल में ज्यादा रैम भी देखने को मिलेगी, यानी कि एक फीचर डालने के चक्कर में कैमरा सेंसर अपग्रेड करना पड़ रहा है, चिपसेट अपग्रेड करना पड़ रहा है, फास्टर स्टोरेज डालनी पड़ रही है और रैम को भी इंक्रीज करना पड़ रहा है। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि वन टीबी का वाला जो मॉडल रहेगा वो भी प्रो मैक्स में शायद एक्सक्लूसिवली रखा जाए, ताकि 8K वीडियो रिकॉर्डिंग अगर किसी को करनी है तो उसको बड़ी फाइल्स तो कहीं ना कहीं स्टोर करनी पड़ेगी। और इसका इंपैक्ट ये पड़ सकता है कि शायद कीमतों में थोड़ा और उछाल देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये apple है, था महंगा है महंगा, हमेशा रहेगा महंगा, ये एक चीज है इधर। इसके साथ ही बात किया तो अभी चल रहा है कि iOS 16 में यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है और कहा जा रहा है कि शायद ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लोग प्रो मैक्स में एक्सक्लूसिव रखे, शायद मैक्स वाले या रेगुलर iPhone में ना डाले। ये एक देखने वाली बात हो कि apple सच में ऐसा करती है या फिर सभी iPhone में डालते हैं, क्योंकि कभी लगता है कि शायद सभी iPhone में आना चाहिए, लेकिन बीइंग टिपिकल apple, apple वाले ये भी कर सकते हैं कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले हमेशा से सिर्फ iPhone 14 Pro Max के अंदर ही डाले या फिर प्रो मॉडल्स के अंदर ही डाले, ये एक चीज भी पॉसिबल है इधर। तो देखा तो दोनों आईफोन्स में सिर्फ एक मोटा मोटा डिफरेंस होने वाला है कि iPhone 14 Max और प्रो मैक्स नाम के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स यहाँ पे प्रो मैक्स में डाले जाएंगे, लेकिन जो 14 Max रहेगा उसके अंदर पुराने iPhone 13 की ये चीजें उठा ली जाएंगी, लेकिन उसे बड़े फॉर्म फैक्टर, बड़ी स्क्रीन के साथ आप उसे एंजॉय कर पाएंगे। और जिन लोगों को बड़ी स्क्रीन का फोन पसंद है शायद इस फोन को लेना यहाँ पे पसंद करें, क्योंकि apple ने पहले सोचा था कि छोटा iPhone, mini iPhone यहाँ पे चल सकता है, लेकिन 12 मिनी और 13 मिनी की सेल्स देख के उन्हें पता लग गया कि छोटे iPhone का मार्केट है खत्म है, इसलिए वो iPhone SE को दोबारा से लिया ताकि iPhone SE उन लोगों को पसंद आता रहे जिन्हें एक एंट्री लेवल iPhone चाहिए या फिर एक सस्ता iPhone या फिर एक छोटी स्क्रीन का iPhone चाहिए। लेकिन जो लोग एक प्रॉपर iPhone लेना चाहते हैं उन्हें एक बड़ी स्क्रीन यहाँ पे दी जाए जिसके अंदर ये लोग ज्यादा से ज्यादा चीजें यूज कर सके। और डेफिनेटली जो सेल्स फिगर रहती है वो बड़े iPhone की तरफ ज्यादा थी, इसलिए मैक्स मॉडल ला रहे हैं। और अगर यहाँ पे सब कुछ सही रहा तो मेरा एक प्रेडिक्शन यहाँ पे कह रहा है कि iPhone 14 Max इनका बेस्ट सेलिंग iPhone बनेगा उसकी सेल्स बहुत जबरदस्त होंगी। पहला रीजन अपनी बैटरी, अपने डिस्प्ले, अपने साइज के कारण बिकेगा और काफी सारे लोग ऐसे रहेंगे जो iPhone 14 Pro लेने वाले होंगे, वो देखेंगे iPhone 14 Max भी वैसा है और हो सकता है iPhone 14 Max के पीछे जाए। Pro Max के ऊपर तो बहुत ही कम लोग जाएंगे जिनको एक ब्लीडिंग एज ऑफ टेक्नोलॉजी चाहिए, लेकिन 14 max एक सबसे बेहतरीन चॉइस यहाँ पे देखने को मिलेगा। अभी देखते हैं कि यहाँ पे क्या रहता है और ये देखना है कि क्या चीज़ नहीं रहती है। और iOS का जो नया वर्जन आएगा उसके अंदर एक्सक्लूसिवली iPhone 14 में क्या नए फीचर होते हैं, क्योंकि देखा तो बाकी के जो फीचर्स होते हैं वो तो पुराने आईफोन्स में चले ही जाते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर वाले हमेशा कुछ ऐसे नए फीचर रहते हैं जो हमेशा नए iPhone को थोड़ा सा स्टैंड आउट बनाते हैं। देखते हैं आगे की iPhone की कहानी क्या रहती है। बाय द वे, आप लोग यहाँ पे कौन से iPhone के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो? क्या वो iPhone 14 है या 14 max या Pro या Pro Max? जो भी है आप तो अपना आंसर नीचे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.